यहां पर इस कंटेनर में हमारे पास है vinegar. Vinegar होता है acetic acid, dilute acetic acid, या फिर आप इसे Ethanoic acid भी कह सकते हैं। अब अगर ये एसिड है तो फिर ये लिटमस पेपर का कलर को चेंज करेगा और रेड करेगा इसे। चलिए देखते हैं, और देखिए इसका कलर ये रेडिश हो गया, लाल लाल सा हो गया, मतलब ये एसिड है। और ये क्या है? ये है vinegar. और यहां पर हमारे पास इस कंटेनर में है sodium hydroxide solution, जो कि बेसिक नेचर का होता है। अब अगर ये बेसिक नेचर का है तो फिर ये इस पेपर को, लिटमस पेपर को ब्लू करेगा। देखिए ये ब्लू बना दिया। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि अगर ये एसिड है, vinegar अगर एसिड है, तो फिर इस बेस के साथ इसका न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगा। चलिए सबसे पहले मैं थोड़ा सा बेस यहां पर इस टेस्ट ट्यूब में ले लेता हूं इस तरह से, और फिर हम उसमें थोड़ा सा फेनोल्फ्थेलिन solution इसमें डालेंगे। यहां पर हमारे पास फेनोल्फ्थेलिन solution है। इसे, ये जो कि colourless होता है, इसे अगर इसका हम एक बूंद यहां पर डालें तो फिर ये पिंक कलर का हो जाएगा। देखिए इसका कलर चेंज हो गया। फेनोल्फ्थेलिन खुद colourless होता है, पर बेस के साथ जाके जब ये मिलता है तो फिर वो solution पिंक कलर का हो जाता है। तो यहां पर देखिए ये जो solution है ये पिंक कलर का हो गया। अब देखिए चूंकि vinegar, चूंकि ये एसिड है, तो ये इसे न्यूट्रलाइज कर देगा। न्यूट्रलाइज कर देगा मतलब अगर कुछ हम, आ, कुछ थोड़ा सा हम लोग अगर vinegar इसमें मिलाते हैं तो फिर धीरे धीरे इसका कलर वैनिश कर जाएगा। न्यूट्रलाइजेशन में होता क्या है, एसिड और बेस रिएक्ट करता है और एक दूसरे के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करता है, मतलब कैंसिल करता है। धीरे धीरे इसका कलर देखे धीरे धीरे वैनिश करेगा, इसका कलर वैनिश करेगा। और इस प्रोसेस में, इस रिएक्शन में बनता है सॉल्ट और पानी। यहां पर सॉल्ट और पानी बनता है। थोड़ा सा अगर हम लोग इसे मिला दें तो देखिए कलर धीरे धीरे वैनिश कर रहा है। इसका कलर अभी थोड़ा सा लाइट हो गया है। थोड़ा सा और vinegar अगर हम लोग मिला देंगे तो इसका कलर जो है ये कलर वैनिश कर जाएगा। चलिए हमने थोड़ा सा और vinegar मिला दिया है। अब देखिए इसका कलर, जितना डार्क कलर था वो डार्क कलर अभी वैनिश कर रहा है। यहाँ से थोड़ा और मिला देते हैं, और अगर हम लोग इसे कुछ देर रख दे, छोड़ दे, तो फिर धीरे धीरे इसका कलर वैनिश कर जाएगा। या फिर इसे अगर हम लोग इस तरह से मिला देते हैं तो भी देखिए इसका कलर यहाँ से वैनिश कर गया। तो ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हुआ। यहाँ पर बेस के साथ एसिड का रिएक्शन हुआ, एक दूसरे के इफेक्ट को इसने कैंसिल कर दिया।
अब चलिए देखते हैं, चूंकि ये एसिड है तो फिर अगर सोडियम कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ इसका रिएक्शन करवाया जाए तो फिर यहां से carbon dioxide निकलना चाहिए, क्योंकि हमने जब एसिड्स, बेसेस एंड सॉल्ट्स का चैप्टर हम जब पढ़ रहे थे उस समय हमने ये चीज देखा था कि जो एसिड्स है उसके साथ सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम कार्बोनेट इसका रिएक्शन होने से carbon dioxide निकलता है। तो यहां पर, यहां पर सोडियम बाइकार्बोनेट है मेरे पास, थोड़ा सा सोडियम बाइकार्बोनेट मैं यहां पर अगर डाल दूं तो आप देखेंगे रिएक्शन शुरू हो जाएगा। आप देखिए रिएक्शन शुरू हो गया और यहां पर जो गैस यहां निकलेगा ये गैस होगा carbon dioxide गैस। चलिए इसे थोड़ी देर में हम लोग टेस्ट करते हैं। ये carbon dioxide गैस होगा। अगर हम लोग एक जलती हुई माचिस की तिली को यहां ले जाते हैं तो देखिए ये बुझ गया। क्योंकि ये बुझ गया क्योंकि यहां पर, अ, carbon dioxide गैस रिलीज हो रहा है जो कि यहां पर इसे जलने से रोक रहा है। तो हमने दो रिएक्शन देखा यहां पर। चलिए थोड़ा डिटेल्स में बात करेंगे हम लोग Ethanoic acid पे या acetic acid पे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं इसके physical properties. ये जो Ethanoic acid है इसे acetic acid कहा जाता है और ये जो है ये carboxylic acid के ग्रुप में आता है। आप अगर यहां पर ये जो Ethanoic acid का जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है, यहां पर अगर आप ध्यान दें तो ये जो है ये फंक्शनल ग्रुप है carboxylic acid का। ये weak acid होता है। देखिए बेसिकली एसिड्स को अगर हम पानी में मिला देते हैं तो वो दो आयंस में टूट जाता है, एक तो नेगेटिव आयन और दूसरा हाइड्रोजन आयन ये रिलीज करता है। जो एसिड कंप्लीटली पानी में जाके कंप्लीटली डिसोसिएट कर जाता है, मतलब कंप्लीटली टूट जाता है, उसे स्ट्रॉन्ग एसिड कहा जाता है। लेकिन carboxylic acid जो है ये कंप्लीटली टूटता नहीं है, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स ऐसे होते हैं जो कि टूटता नहीं है, कुछ-कुछ मॉलिक्यूल्स टूट जाता है। इस तरह के एसिड्स को weak acid कहा जाता है। हर carboxylic acid जो है ये weak acid होता है। तो यहां पर ये Ethanoic acid भी weak acid है, ये कंप्लीटली डिसोसिएट नहीं होता है, बल्कि कुछ पार्ट इसका टूट जाता है दो आयंस पे और कुछ नहीं टूटता है। इसमें हम लोग डिटेल्स में बात किए थे, हम लोगों ने बात किया था chapter acids, bases and salts में, उस प्लेलिस्ट में जाके रिलेटेड वीडियो को आप देख सकते हैं। अगर 5 से 8% acetic acid का पानी में मिलाया हुआ solution हो तो उसी को vinegar कहा जाता है। Vinegar हमारे किचन में बहुत फ्रीक्वेंटली यूज होता है और इसे हम preservative के तौर पे भी यूज करते हैं। इसके कुछ और भी प्रॉपर्टीज देख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर melting point आपको दिख रहा है 16.7 degree Celsius, boiling point 117.9 degree Celsius. Ethanoic acid का कोई कलर नहीं होता, ये colourless होता है और इसका डेंसिटी पानी के डेंसिटी के लगभग बराबर होता है। पानी का डेंसिटी होता है 1 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। Ethanoic acid का जो डेंसिटी है ये उसी के आसपास है, 1.05 gram per cubic centimetre. अब इसके chemical properties पे हम बात करेंगे। तो बेसिकली तीन तरह के रिएक्शंस पे हम बात करेंगे। सबसे पहले तो ये एसिड है, तो हम देखेंगे बेस के साथ किस तरह का रिएक्शन होता है। हमने थोड़ी देर पहले इसका डेमोन्स्ट्रेशन भी देख लिया। अब हम इक्वेशन देखेंगे और हम ये देखेंगे कि इसका रिएक्शन carbonates के साथ और hydrogencarbonates के साथ किस तरह का होता है। ये भी हमने डेमोन्स्ट्रेशन में देख लिया। हम इक्वेशंस देखने वाले हैं और फिर हम एक स्पेशल इक्वेशन पे बात करेंगे जिसे कि esterification इक्वेशन कहा जाता है। तो शुरुआत करते हैं बेस के साथ रिएक्शन से। देखिए, नॉर्मली एसिड बेस के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट और पानी बनाता है। Ethanoic acid भी यही करता है। अगर आप रिएक्शन पे ध्यान दें, अगर ethanoic acid का sodium hydroxide solution के साथ रिएक्शन देखा जाए तो यहां पर बनता है सोडियम एसिटेट, जो कि एक सॉल्ट है, ये सॉल्ट है, और साथ ही साथ बनता है पानी। अगर कार्बोनेट और hydrogencarbonates के साथ इसका रिएक्शन देखा जाए तो फिर हमें पता है कि जो acids होता है वो carbon dioxide release करता है। Ethanoic acid carbonate और hydrogencarbonates के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट बनाता है, carbon dioxide release करता है और पानी बनाता है प्रोडक्ट के तौर पे। तो यहां पर दो इक्वेशन देखिए, यहां पर सोडियम कार्बोनेट के साथ रिएक्शन हो रहा और यहां पर सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि sodium hydrogencarbonates के साथ रिएक्शन हो रहा है। दोनों ही केस में देखिए, ये सॉल्ट है, ये भी सॉल्ट है, सेम चीज है, और यहां पर पानी और carbon dioxide यहां पर बन रहा है प्रोडक्ट के तौर पे। अब बात करते हैं esterification reaction पे। Ethanoic acid absolute ethanol, pure ethanol के साथ रिएक्ट करके, अगर वहां पर एसिड कोई एक स्पेशल acid catalyst के तौर पे भी रहे तो फिर उसके साथ रिएक्ट करके, ethanol के साथ रिएक्ट करके ये ester बनाता है। चलिए रिएक्शन देख लेते हैं। यहां पर जो ethanoic acid है, ये ethanoic acid है और ये ethanol है। एक स्पेशल catalyst के तौर पे अगर एसिड के प्रेजेंस में ये रिएक्शन करवाया जाए तो यहां पर आपको जो प्रोडक्ट दिख रहा है ये है ester. ये ester इसे, इसे परफ्यूम बनाने में यूज किया जाता है, इसका बहुत अच्छा फ्लेवर होता है। और साथ ही साथ ये जो ester है ये वापस से, जैसे कि एसिड के प्रेजेंस में ethanoic acid और ethanol मिलके जो ester बना रहा था, वही ester किसी एल्कली के प्रेजेंस में, जैसे कि sodium hydroxide, alkali के प्रेजेंस में ये वापस से ethanol बना देता है। इस रिएक्शन को saponification reaction कहा जाता है, क्योंकि ये रिएक्शन यूज होता है साबुन बनाने के लिए, soap बनाने के लिए, इसीलिए saponification, soap बनाने के लिए इसे यूज किया जाता है। नॉर्मली soaps जो होता है ये सोडियम या पोटेशियम का सॉल्ट होता है, जैसे यहां पर ये सोडियम का सॉल्ट है।
Sodium और पोटेशियम का सॉल्ट होता है और लॉन्ग चेन carboxylic acid का sodium potassium salt होता है। ये शॉर्ट चेन है, यहाँ पर दो कार्बन्स है, दो कार्बन्स है। अगर ये लॉन्ग चेन होता, बहुत सारे कार्बन्स रहता, तो फिर यहाँ पर ये बन जाता soap. अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और अब हम लोग ethanol पे बात करेंगे। ये भी एक इंपॉर्टेंट कार्बन कंपाउंड है। पहले हम लोग कुछ physical properties देख लेते हैं। Ethanol जो है ये कॉमनली इसे अल्कोहल के नाम से जाना जाता है। जो अल्कोहलिक ड्रिंक्स बिकता है मार्केट में उसमें ethanol यूज होता है। ये बहुत अच्छा सॉल्वेंट होता है, मतलब इसमें बहुत सारी चीज़ें घुल जाती है, इसीलिए इसे मेडिसिन के तौर पे भी यूज़ किया जाता है। आप अगर होम्योपैथिक मेडिसिन अगर कभी आपने लिया होगा तो आपको पता होगा कि बेस के तौर पे वहाँ पर अल्कोहल यूज़ किया जाता है, स्पेशली ethanol यूज़ किया जाता है। तो उस तरह के मेडिसिन्स में बहुत सारे कफ सिरप्स भी आता है और टिंचर आयोडीन जो है उसमें सॉल्वेंट के तौर पे ethanol को यूज़ किया जाता है। Ethanol पानी में बहुत बेहतरीन तरीके से डिसॉल्व हो जाता है। Ethanol किसी भी प्रोपोर्शन में रहे पानी में ये घुल जाता है और इसका जो टेस्ट होता है ये बर्निंग टेस्ट होता है, जलन होता है। इसका melting point negative 114.5 degree Celsius होता है, boiling point 78.5 degree Celsius होता है। इसका भी कोई कलर नहीं होता है और इसका डेंसिटी पानी के डेंसिटी से बहुत कम होता है, लगभग 0.8 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। वेल, आगे बढ़ते हैं। अब ethanol के कुछ chemical properties के बारे में बात करेंगे। हम बेसिकली दो तरह के chemical properties के बारे में बात करेंगे। एक तो उसका रिएक्शन sodium के साथ किस तरह का होता है और फिर वो किस तरह का रिएक्शन है जिसमें कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में ये कन्वर्ट हो जाता है। Ethanol ही अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले sodium के साथ रिएक्शन हम लोग देखेंगे। Ethanol जो है sodium के साथ रिएक्ट करता है और हाइड्रोजन रिलीज करता है। यहां पर आपको ये इक्वेशन दिख रहा है और, और यहां पर हम लोग एक छोटा सा क्लिप भी देखेंगे। तो यहां पर आप देखें जो बबल यहां से निकल रहा है, नीचे जो है यहां पर ये sodium है और वहां से जो बबल निकल रहा है वो बबल जो है वो हाइड्रोजन गैस का बबल है। यहाँ रिएक्शन आप देखें, ethanol के साथ sodium के रिएक्शन में यहाँ पर हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रहा है। चलिए नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं कि किस तरह से ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बनाता है। अगर ethanol को कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड, बहुत सारा कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ मिलाकर अगर गर्म किया जाए, लगभग 443 केल्विन टेम्परेचर में ले जाया जाए, तो फिर ये इथीन प्रोड्यूस करता है। इथीन एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। यहां पर आपको इथीन दिख रहा है, डबल बॉन्ड है, तो ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है।
अब हम लोग अगले वीडियो में ये देखेंगे कि सोप्स और डिटर्जेंट्स किस तरह से काम करता है और इसका केमिकल स्ट्रक्चर किस तरह का होता है। तो उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ पर स्क्रीन पे मिल जाएगा। अब जाते जाते मैं आपको बता दूं कि इस पूरे चैप्टर का जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, गुड बाय।